Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, सिक्स स्टेट का Counseling अपडेट आ चुका है। इसमें किसी स्टेट के registration स्टार्ट हुए हैं तो किसी किसी स्टेट के Choice filling स्टार्ट हो चुके हैं और इन्हीं में से कुछ स्टेट के registration भी साथ साथ हैं और Choice filling भी साथ साथ हैं। तो आइए देखते हैं ये कौन कौन से स्टेट के Counseling अपडेट हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हरियाणा स्टेट की। तो हरियाणा स्टेट के registration स्टार्ट हो चुके हैं। इनकी लास्ट डेट 29 जुलाई 23 रखी गई है। इसी डेट तक आप इसमें एडिटिंग भी कर सकते हैं और चॉइस फिल करके लॉक भी कर सकते हैं। 30 जुलाई को इसका प्रोविजनल Result आ जाएगा और 31 जुलाई को इसका फाइनल Result आ जाएगा। इसके बाद में आप इसमें ऑनलाइन पोर्टल पर fees डिपॉजिट कर सकते हैं 4 अगस्त 23 तक। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का जो टाइम रहेगा 5 से 7 अगस्त 23 रहेगा और इसमें आप प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कर सकते हैं 5 से 8 अगस्त को और लास्ट डेट ज्वाइनिंग रहेगी first round के लिए 8 अगस्त 23। बाकी शेड्यूल बाद में दिया जाएगा second राउंड। नेक्स्ट बात करते हैं हम आईपीयू की। तो आईपीयू के Choice filling स्टार्ट हो चुके हैं और इनकी Choice filling की लास्ट डेट 31 जुलाई 23 रखी गई है। तो जिन कैंडिडेट के इलेवन ट्वेल्थ दिल्ली स्टेट से थे, आईपीयू का उन्होंने registration कर रखा है, तो वो यहाँ चॉइस फिल कर सकते हैं। मैं आपको बता दूँ कि यहाँ तीन कॉलेज आईपीयू के लिए अवेलेबल हैं, बाबा साहेब, एनडीएमसी और एसीएमएस। तो जिसके लिए भी आप एलिजिबल हैं, समय से अपना Choice filling कर दें। इसमें इसका जो Result है डिक्लेयर होने की डेट है वो 2 या 3 अगस्त 23 है। इसमें विलिंगनेस आपको सबमिट करना है 6 अगस्त तक और इसके बाद में 60,000 का इसमें पेमेंट करना होता है सिक्योरिटी मनी का, वो 7 अगस्त 23 तक कर सकते हैं। अलॉटमेंट लेटर प्रिंट कर सकते हैं 7 अगस्त को और रिपोर्टिंग रहेगा 8 अगस्त 23 तक। इसके बाद में अगर आप विड्रॉल करना है 60,000 आप admission कैंसिल कर रहे हैं तो 11 अगस्त 23 तक रहेगा। अगला जो नेक्स्ट शेड्यूल होगा second राउंड का वो 14 अगस्त 23 के बाद में रहेगा, ये आपको बता दिया जाएगा उसमें। नेक्स्ट स्टेप है छत्तीसगढ़ स्टेट से है। छत्तीसगढ़ के भी registration स्टार्ट हो चुके हैं, इसके साथ साथ Choice filling भी है। तो इसके जो registration स्टार्ट हैं वो 25 जुलाई से हैं और 1 अगस्त इसके registration की लास्ट डेट है। इसी के साथ साथ आप इसमें Choice filling भी करेंगे। मैं आपको छत्तीसगढ़ स्टेट के बारे में बता दूँ कि छत्तीसगढ़ में अभी first round में ही आपको सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करनी है। जो कैंडिडेट छत्तीसगढ़ के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं, जो यूआर कैटेगरी के हैं, वो 10,000 करेंगे यहाँ सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट, 1,000 यहाँ fees रहेगी फॉर्म की। और इसके अलावा जो S C S T OBC candidate हैं, sorry S C S T candidate हैं, वो 1000 के साथ में 5000 रुपीज पे करेंगे। जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं या फिर जो private medical college में admission लेना चाहते हैं, सभी कैंडिडेट 1000 तो registration fees पे करेंगे ही, इसके साथ 1 लाख रुपीस first round से अभी आपको यहाँ पे करना होगा छत्तीसगढ़ स्टेट के लिए। नेक्स्ट स्टेप बात करते हैं हम केरला की। तो केरला स्टेट की अपडेट ये है कि केरला के भी Choice filling स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी जो लास्ट डेट है वो 31 जुलाई 23 रखी गई है केरला स्टेट के लिए। फर्स्ट फेज का अलॉटमेंट प्रोविजनल आ जाएगा second अगस्त को और थर्ड अगस्त को फाइनल अलॉटमेंट आ जाएगा। 5 से 8 अगस्त तक रिपोर्टिंग रहेगी स्टूडेंट के लिए। तो ये रहेगा केरला स्टेट का Choice filling का शेड्यूल। इसका Fees Structure भी जारी हो चुका है, हालाँकि ये प्रोविजनल Fees Structure है। तो ये Fees Structure आप इसी नोटिस के साथ देख सकते हैं केईएम की वेबसाइट पर। केरला स्टेट के बाद में हम बात करते हैं आगे जो नेक्स्ट जो स्टेट है वो है महाराष्ट्र स्टेट की। तो महाराष्ट्र के ऑनलाइन application form स्टार्ट हो गए हैं। लास्ट डेट 29 जुलाई 23 रखी गई है और 30 जुलाई तक आप पेमेंट कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स अपलोड भी 30 जुलाई तक कर सकते हैं। मेरिट लिस्ट 31 जुलाई को आ जाएगी और Seat Matrix भी 31 जुलाई को आ जाएगी। इसमें Choice filling करनी है फर्स्ट से थर्ड अगस्त 23 तक और इसमें first round का Result डिक्लेयर हो जाएगा 4 अगस्त 23 को और जो ज्वाइनिंग होगी वो 5 से लेके 9 अगस्त 23 तक होगी और ये फिजिकल रिपोर्टिंग है। फिजिकल रिपोर्टिंग हर एक स्टेट में ही होती है। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टेट उत्तराखंड की। उत्तराखंड के भी registration स्टार्ट हो गए हैं और इनकी जो लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट जुलाई 23 रखी गई है। Choice filling भी साथ साथ ही है, इसी के साथ ही आपको Choice filling करनी है। Result इसका थर्ड अगस्त को आ जाएगा और लास्ट डेट ऑफ ज्वाइनिंग रहेगी एट अगस्त 23। जो उत्तराखंड स्टेट में admission लेना चाहते हैं कैंडिडेट, वो डोमिसाइल कैंडिडेट भी यहाँ registration कर सकते हैं और उत्तराखंड एक ओपन स्टेट है, अदर स्टेट कैंडिडेट भी यहाँ के private medical college में registration कर सकते हैं। अब बात करें नेक्स्ट स्टेट सिक्किम की। सिक्किम में मणिपाल है, सिक्किम मणिपाल, उसी के लिए Choice filling करनी है आपको। 29 जुलाई तक seat अलॉटमेंट हो जाएगा थर्टी फर्स्ट को या फर्स्ट अगस्त को। इसके बाद में Result डिक्लेयर हो जाएगा second अगस्त को। इसमें पेमेंट रहेगा थर्ड से सेवन अगस्त को और फिजिकल रिपोर्टिंग एट अगस्त तक रहेगा सिक्किम मणिपाल के लिए। अब नेक्स्ट बात करते हैं पंजाब स्टेट के लिए। तो पंजाब स्टेट की Choice filling का शेड्यूल आ चुका है, registration पहले हो चुके थे। इसकी Choice filling आप 30 जुलाई 23 तक कर सकते हैं। seat अलॉटमेंट इसका Result आ जाएगा थर्ड अगस्त 23 को। ऑब्जेक्शन सबमिट के लिए 5 अगस्त की डेट रहेगी और रिपोर्टिंग रहेगी 5 से 8 अगस्त 23 को पंजाब स्टेट के लिए। अब बात करते हैं झारखंड स्टेट की। तो झारखंड स्टेट का भी शेड्यूल आ चुका है। इसमें ये 29 जुलाई 23 लास्ट डेट रहेगी इसमें और जो एडिटिंग की रहेगी 30 जुलाई रहेगी और स्टेट मेरिट पब्लिश हो जाएगी 31 जुलाई 23 को। इसमें जो fees लगती है 5000 जनरल EWS BC1 BC2 के लिए, SC ST female के लिए 250 रुपीज इसमें फी लगती है और इसका जो बाकी शेड्यूल है ये बाद में पब्लिश हो जाएगा। एएफएमसी की भी लिस्ट अभी वेबसाइट पर जारी होने ही वाली है। इसकी जो कट ऑफ है वो 6 से 22 बॉयज कैंडिडेट और गर्ल्स के लिए 648 रहेगी। बिहार, त्रिपुरा, नागालैंड, दादर इन स्टेट्स के अभी registration जल्द ही स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये जानकारी थी Counseling अपडेट के बारे में, जो मोस्टली Counseling अपडेट के बारे में जानकारी थी मैंने आपको दे दी है।
बाकी नेक्स्ट अपडेट के साथ में आपसे फिर मुलाकात होगी। मैं Harsahay चोपड़ा आपसे विदा लेता हूं। इसके साथ ही आपको ये भी बता देता हूं कि आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।